डॉलिंग किचिन में कुल्फी सिरीज में आज हम सेकिंड बेस बनाएंगे जिसमें कि हम मावा का यूस बिल्कुल भी नहीं करेंगे लेकिन टेस्ट इसका बिल्कुल मावा जैसा आएगा तो उसके लिए एक पैन में हमने 1 लिटर मिल्क लिया है अब हम इसमें 1.5 टी स्पून जैन्थम का मैट करेंगे आप यहां पर 1.5 टी स्पून सी एंसी पाउडर या फिर 1 टेबल स्पून कॉन फ्लोर का यूस भी कर सकते हैं अब हम फ्लेम को आउन करेंगे और इसे कॉंटिनूसली चलाते हुए एक बॉयल आने दिंगे चलाना बंद नहीं करना है नहीं तो मिल्क पाउडर पैन के तले में जाकर लग जाएगा और दूद चल जाएगा साइट्स पे जो मलाई आएगी हम उसे उतार कर मिल्क में ही आड़ करते रहेंगे उसी से हमारे धाने बनेंगे ये देखे धाने बनने शुरू भी हो गए है आपको ये बिल्कुल भी फील नहीं होगा कि आपने इसमें मावा का यूज नहीं किया है कॉंटिनू चलाते रहेंगे और एक बॉयल आने पर हम इसमें शूगर एड़ करेंगे और दूद को ठंडा होने देंगे और 2-3 बार बीच में चला लेंगे ठंडा होने के बाद ये देखे हमारे ना तो दूद में मलाई आई है और हमारा कितना स्पूट दूद बना है और कल हम ये फूट का यूज करके इसे फ्लेवर देंगे थैंक यू फो वाची